नमस्कार केपनियूस 24-7 में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आयूशी विजेवर गया आपके साथ तो चले खबरों के सफर के शुरुआत करते हैं और सबसे पहले एक नजर हेड्लाइन्स पर करनाटक की राजिपाल ने साइन बोर्ड पर 60 फीजदी करनडभाशा वाला अध्यादेश लोटाया डिप्टी सीम डीटे शुकुमार ने दी ये जानकार भारत की ओपनर बल्लेबाज और करनाटक की कप्टान मैंक अगर्वाल त्रिकुरा की रास्थानी अगर्टरा के अस्पिताल में है पर्ड़ी ज्यानवापी मामले पर हिंदुों की पक्ष्मा आया बड़ा फैसला ते खाले में मिला पूजा पाठ का अधिकार जब तक जीवित हूँ बंगाल में सी ए ए लागू नहीं होने दूँगी पश्य बंगाल की मुख्यमंत्री मम्ता बनर जी ने पाठ की नितीश कुमार की नहीं सरकार को विधहन सभा में साबित करना होगा बहुमत दस परवरी को फ्लोर टेस्ट अब देखते हैं समाचार बिस्तार से करनाटा की राइचोर जिले के सिरवार शहर में गुद्वार को मैसूर के पूरु शासर टीफू सुल्तान की मूर्ति को चपलो की माला पहनाने के बाद तनाव पैदा हो गया बुद्वार तड़के को शरारती तत्वों ने टीफू सुल्तान की प्रतिमा पर चपलो की माला पहना दी और सुबर लोगों को इसकी जानकारी हुई इस से लोगों में गुस्सा फैल गया इस घटना की निंदा करते वे बड़ी संख्या में लोग सामने आए और टीफू सरकल पर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं उन्होंने आरोपियों की तत्काल किरफतारी की मांग करते वे सड़क को जाम कर दिया और विरोध इस सल पर टायर जलाए इस घटना की सोचना मिलने देने की नीती की तहट अध्यादेश चारी किये हैं हाला कि मंजूरी के लिए राजिपाल के पास भीजा गया प्रस्तावस फिकार नहीं किया गया राजिपाल थावर्चंद गहलोत ने साइन बोर्ड पर साट फीजदी करनड भाशा वाला अध्यादेश लोटा दिया है बताया कि कॉंग्रे सरकार ने करनड भाशा का इस्तिमाल प्रोत्साहित करने की नीती के तहट साइन बोर्ड से चुड़ा अध्यादेश जारी क्या था राजपाल ने सरकार के अध्यादेश को वापस करते वे कहा कि से विधान सभा से पारित क्या राय जाए डिकेशु कुमार के मताबिक सरकार करनड भाशा को सहेच ने और इसे सम्मान दिलाने के लिए प्रतिबत है उन्होंने कहा कि राजपाल अध्यादेश पर सहमती दे सकते थे भारत के ओपनर बलेबाज और करनाड़ के कप्तान मैंक अगरुवाल तरे पुरा की रास्थानी अगरतला के अस्पिताल में भड़ती है सूरत के आत्रा के समय मैंक बिमार पड़ गए उन्होंने मूँ और गले में जलन की शिकायद की थी इसके बाद उन्हें भड़ती करा गया था अस्पिताल प्रशासर ने देराद बताया कि उनके सिती अब ठीक है और वो खत्रे से बाहर है माना जा रहा है कि वो दुबार 31 जन्वरी को ने अस्पिताल से छुट्टी दे दी चाएगी मैंक ने अस्पिताल से तस्वीर भी शेयर की है उन्होंने लिखा कि मैं बहतर महसूस करता हूँ वापसे के लिए कमर कस रहा हूँ मैंक ने अस्पिताल में भटी होने के बाद पुलीस में शिकायत दर्ज कर आई है उन्होंने साजिश कारूप भी लगाया है मैंक ने इंडिगो की फ्लाइट में पानी समझकर एक पेप अदार्त का इस्तिमाल किया ये बिमान में उनकी सीट पर रखा था इसकी बाद वो बिमार हो गए मैंक ने अपने मैनेजर के जरीए पुलीस में शिकायत दर्ज कर आई इसकी पुष्टी परिश्रीम्त रिकुरा के पुलीस अदिखियات किरंकुमार ने की है उन्होंने कहा कि मैंग के मैनेजर ने न्यू कैपिटल कॉंप्लेक्स पुलिस स्थाने में शिकायद दर्ज कराई तेलंगाना प्रदेश कॉंग्रिस कमिटी टीपी सीसी ने हाल ही में सोनिया गांधी से राजजे से लोकसभा चुनाव लड़ने का नुरोथ क्या था इसको लेकर अब नई जानकारी सामने आई है पार्टी की तेलंगाना यूनिट चाती है कि सोनिया गांधी खंबम सीट से चुनाव लड़ने इसको लेकर तेलंगाना कॉंग्रिस ने पार्टी आला कमान के पास आधिकारिक प्रस्ताव भी भेच चुकी है हाला कि इस प्रस्ताव पर गांधी परिवार की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है इसके अलावा सोनिया गांधी को तेलंगाना की मेड़क नलकोंडा जैसे सीटों से भी चुनाव लड़ाने की चर्चा है लेकिर उच्छ सुत्रों के मताबिक उन्हें खंबम सीट से कि राहु गांधी पहले ही दक्षिन भारत के केरल के वाइनार से सांसद है अगर सुनिया गांधी भी दक्षिन भारत से लड़ती है तो इस से उत्तर भारत में अच्छा संदेश नहीं जाएगा और बीज़िपी को खुला मैदान मिल जाएगा महराष्ट में मराठा अरक्षन की मांग कर रहे कारिकरता मनोज जरांगे के रुगवाई में अंदोलन हो रहा है बीते करीब साथ मेंगे से अंदोलन के 20 बूमबे हाई कोर्ट पे जन्ही तिया चिका पी आई-ल दायर हुई दरसल सामजी कारिकरता मनोज जरांगे पार्टि में 6 फरवरी को सुनवाई हो सकती है रिपोर्ट की मताबिक 30 जन्वरी को ओविसी वेलफेर फाउंडेशन के अध्यक्ष ने जन्हीत याचिका करता मंगेश ससाने खुद को ओविसी वेलफेर फाउंडेशन का प्रमुग बता दे है जन्हीत याचिका में कहा गया है कि हिंदुस्तान के हर कोने में हम है मौजू 24 घंटे हालात पर गहरी नज़र खबरों से जुड़े चुपते सवाला और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनाशनल न्यूज की सबसे बहतर कवरेज जो आपको रखती है हर पल बाखबर देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें KP News 24-7 काशी ग्यानवापी से जुड़े अलग अलग मामलों की सुनवाई वारनसी जिला नियाले में लगातार जारी है इसी कड़ी में आज जाने की बुद्वार को ग्यानवापी परिसर से जुड़े सोमनाद ब्याज जी के तैक खाने में नियमित पूजा पार्ट को लेकर वारनसी जिला कोट ने बड़ा फैसला सुनाया है कोट ने ब्याज जी तैक खाने में हिंदू को पूजा करने का अधिकार दे दिया है कोट ने साथ में ये भी निर्देश दिया है कि सादिन के भीतर वहाँ पूजा कराने की ववस्ता की जाए बीते मंगलवार को हिंदू मुस्लिन पक्ष ने इस मामले को लेकर अपनी अपनी दलिले पेश की थी जहां हिंदू पक्ष ने तैक खाने में प्रवेश के साथ पूजा पार्ट करने के लिए आदेश मंगा था वहीं मुस्लिन पक्ष ने इस पर आपती जोताई थी बतादे कि करीब तीन वहने तक आर्कियो लाजितल सर्वे आफ इंडिया के सर्वे के दोरां तैक खाने में साफ सफाई हुई थी कोड द्वारा आज दिये गए फैसले पर हर किसी की निगार टिकोड हुई थी बतादे कि 1993 से ब्याज जीत एकाने में बंद पड़ा था कॉंग्रेस निता राहुल गांधी ने मंगलवार को दावा किया कि बिहार की मुख्यमंद्री नितीश कुमार ने महागडबंदन के सयोग्यों के दबाओ में जाती सर्वेक्शन खिराने का आदेश लिया जिसकी बाद वो खुद को फसा हुआ महसुस कर रहे थे राहुल ने पूर्णिया जिले में एक रैली को संबुदित करते वे जदली औध्यक्ष को आडेखा दोलिया भारत जोडो निया यात्रा के दोरान यहां एक रैली को संबुदित करते वे कॉंग्रेस निता ने कहा कि आप लोगों कोई समझने की सदरूरत है कि कॉंग्रेस और आट जेडी द्वारा जाती सर्वेक्शन से निशित करने की बाद नितीश कुमार खुद को फसा हुआ महसुस कर रहे थे और भारती जन्ता पार्टी ने उन्हें बाहर निकलने का रास्ता दी दिया अपनी भारत जोडों या यात्रा की क्रम में पूर्णिय जिले में क्रैली को संबुदित करते वे गांधी ने बार बार पाला बदले के लिए कुमार पर कटाक्ष भी किया पूर कॉंग्रेस अध्यक्ष गांधी ने कुमार के चानक पाला बदलकर महागर्ड बंदन से भाजपा नितराजग में चले जाने पर उन पर कटाक्ष करते वे का थोड़ा साथ दबाओ पढ़ता है और वो यूटन ले ले लेते हैं वश्यमंगाल के मुख्यमंद्री मम्ता बनरजी ने लोकसभा चुनाओ से पहले CAA का मुद्दा उठाने के लिए मंगलवार को भाजपा पनिशाना साथा और कहा कि वो अपने जिवनकाल में राजजे में से लागू नहीं होने देंगी उत्तर दिनाजपुर जिले के राइगंज में सारवचनी पितरनकारिक्रम के जवरान उन्होंने आरोप लगाया कि भरती चंता पार्टी ने लाब लेने के लिए आगावे चुनाओ से पहले नाग्रिक्ता संसोधन अधिनियम में यानि की CAA का मुद्दा उठाया है बनर्जी ने कहा कि भाजपा चुनाओ से पहले NRC, CAA और समान नाग्रिक्ता के बारे में पात कर रही है ये राजनीती के अलावा कुछ नहीं है हमने सभी को नाग्रिक्ता दी है और उन्हें सीमावर्ती शेत्रों के लोगों को सब कुछ मिल गाया है में नाग्रिक हैं यही कारण है कि वे बोर्ट देते हैं मम्ता बनर्जी ने कहा कि मैं स्वश्च कर दू कि जब तक मैं जीवित हूँ पर शमंगाल में से लागून नहीं होने दूगी मनर्जी ने केंद्री मंत्री और भाशपानीता शांत्रम फाकुल के खालिया दावे पर पर प्रतिक्रिया देते वे यह बात कही है मदरास उचनेयले ने मंगलवार को तमिलाडू सरकार के हिंदू धर्म और धर्मार्त बंदोबस्ती विभाग को सभी हिंदू मंदिरों में बोर्ड लगाने का निर्देश दिया जिसमें लिखा हो कि गैर हिंदूों के मंदिरों में कोडी मारम द्भज इस्तम शेतर से आगे जाने की अनुमती नहीं है अदालत ने कहा कि हिंदूों को भी अपने धर्म को मानने और उसका पालन करने का दिकार है उचनियाले के मदूरे पीट की नियाय मूर्थी एश्वी मती ने डी सेंतिल कुमार की आचिका पर सुमभाई करते में प्रस्ता दिया विहार में मुख्यमंत्री नितीश कुमार की निद्रत वाली नई राजक सरकार को दस फरवरी को विश्वास मत खासिल करना होगा संसदी कारी में भाग द्वारा मंगलवार को जारी कदी सूशा में कहा गया है कि सरकार बजट सत्र के पहले दिन धान मंडल के दोनों सद्नों में राजिपाल राजिंद्र विश्वनात अर्ले करके पारंपरिक संबुदन के बाद विश्वास मत खासिल करेगी जदियो अध्यक्ष नतीश कुमार ने नाटके उलट फेर के बाद रविवार को रिकॉर्ड नोवी बार बिहार के मुख्यमंत्री के रुप में शपत्य थी उन्होंने पर पक्षी इंडिया गडबनन से नाटा तोड़तर अपने पुराने सयोगी भाजपा के साथ नहीं सरकार बनाई जिससे उन्होंने दो साल पहले नाटा तोड़ा था अधिसूश्णा में कहा गया है कि आगामी सतर में कुल 12 कारी दिवस होंगे और राज्य का बजट 12 फर्वरी को पेश क्या जाएगा यार उक्रेक और छोटी सब्रे के लिए फॉरान लाट हुए हिंदुस्तान के हर कोने में हम है मौजू 24 घंटे हालात पर गहरी नज़र खबरों से जुड़े चुपते सवाला और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनाशनल न्यूस की सबसे बहतर कवरेज जो आपको रखती है हर पल बाखबर देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें ब्रेक के बाद बढ़ते आंगे में बिहार की लोगों के लिए काम करता रहूंगा पीच फिल्म को लेकर एक नई जानकारी सामने आई है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक नो एंटरी टू को बनाने की तयारी शुरू हो गई है लेकि अब इसे नए कलाकारों के साथ बनाने की बात कहीं जा रही है फिल्म के कहानी अनीज बजबी ने लिखी है और इसका निरदेशन भी वही करने बाने है एक रिपोर्ट के अनुसास रिक्वल के लिए रबरुन धवन, अरजुन कपूर और दिलजीत दोसांच को चुना करा है बताया जा रहा है कि फिल्म के लिए हावी भर दी है इस रिपोर्ट पे एक सुत्र के हवाले से कहा गया है कि नो एंट्री टू के स्क्रिप्ट काफी मज़धार है और इसके तीरों कलाकार काफी उट्साहित है फिल्म का निर्मान बोनी कपूर जी स्टूडियोस के साथ पिल्कर करेंगे मद्यपदेश की राजधानी भुपाल में निरों एक अनोखी निकाह के जमकर चर्चा हो रही है इनिकाह तो साल 2023 में हुआ था लेकिन इसका विडियो अब बारल हो रहा है निकाह आनोखा इसे है क्योंकि इसमें दूले की अमरे 103 साल है और दूले की अमरे 49 साल भुपाल के रहने वाले स्टंदरता सैनानी हभीब नजर ने 103 साल की अमरे 49 साल की फैरोज जहां से निकाह किया निकाह पिछले साल हुआ था किसी ने रहएवार को सोशल मेडिया पर इसका विडियो वारी कर दिया हभीब नजर के 30 शादी है वारल विडियो में हभीब नजर एक आटो में अपनी दुलहन के साथ निकाह कर वापस अपके घर लोट देती वारल वीडियो में हभीब को लोग बढ़ायां देते भी नज़र आ रहे हैं हभीब मुस्कुराते वे सबका शुक्रिया अदा करते दिख रहे हैं मुपाल के इतवार में रहने वाले इस वतंत्ता सैनानी हभीब नजर का पहला निकाल नासिक में हुआ था दूसरा निकाल अकनाओ में हुआ था कुछ समय पहले दूसरी पत्नी के इंतकाल के बाद हभीब को अकिलापन सताने लगा इस पर उन्होंने निकाह करने का फैसला किया फिरोज जहां के रूप में उन्हें नहीं हमसफर मिली वो खुद भी पती के इंतकाल के बाद अकिली थी फिरोस्तिम गावी को इसने कहा के लिए इसलिए मान गई क्योंकि हभीब का ध्यान रखने के लिए कोई नहीं था चले एक बाफिर से नजर डालते हैं हेडलाइन्स पर टीपु सुल्थान की मूर्थी को पहनाए गई चपलोग हिमाला करनाटक की राईचुर शहर में बढ़ा तनाव करनाटक की राजपाल ने साइन बोर्ड पर साथ फीज़दी करनडभाशा वाला अध्यादेश लोटाया डिप्टी सीम डीकेश उकुमार ने दी ये चाहता है भारत की ओपनर बल्लेबाश और करनाटक की कप्तान मैंक अगर्वाल त्रिकुरा की रास्थानी अगर्टरा के अस्पिताल में है बढ़ा पी मामले पर हिंदू की पक्ष्मा आया बड़ा फैसला ते खाले में मिला पूजा पाठ का अधिकार जब तक जीवित हूँ बंगाल में सी ए ए लागू नहीं होने दूँगी पश्य बंगाल की मुख्यमंत्री मम्ता बनर जी ने पाठ नितीश कुमार की नहीं सरकार को विधहन सभा में साविक करना होगा बहुमत दस परवरी को फ्लोर टेस्ट केपिन्यूस के इस गुलिटिन में फिलाल के लिए इतना ही देश और दुनिया से जूड़ी तमाम ताजा खबरों के लिए आपने रहेए केपिन्यूस 24-7 धन्यवाद